आज हम बात करने वाले हैं ग्रेटिटूट के बारे में शुकर गुजारी के बारे में ग्रेटिटूट क्या है किस तरह इसको हम अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करके अपनी life को मजीब बहतर और groom कर सकते हैं और अपनी जिन्दगी को अच्छे तरीके से गुजार सकते हैं gratitude का basically मतलब बहुत से लोग ये समझते हैं कि attitude है लेकिन नहीं gratitude attitude का नाम नहीं है बलके ये emotion है, ये motivation है ये आपके inner core values हैं जो आपको जिन्दगी गुजारने के तरीके बताते हैं ये basically हमारे अंदर behaviors, personality traits बन चुके हुए हैं जिसको हम नाम देते हैं अगर मैं बात करूँ हम जिस तरहां daily basis पे सोते हैं, उठते हैं और शुकर अदा भी करते हैं अल्द अला की जात का लेकिन हम उस चीज़ को दिल से accept ने करते हैं जुबान से कहना और दिल से कबूल करना बहुत ज़्यादा difference है तो gratitude का basically मतलब ही है कबूल करना acceptance अगर हम acceptance के element को अपनी life में डाल लें अपनी life में enter कर लें, ingredients सबच के तो हमारी life बहुत अच्छे तरीके से गुज़र सकती है और gratitude के कुछ अच्छे तरीके हैं अपनाने के जिसमें सबसे पहली ये है कि हम दूसरों को appreciate करें दूसरों को appreciate करने से भी पहले-पहला process है अपने आपको appreciate करें हम अपने आपको दूसरों से compare करते हैं पहली टिप तो मेरी यही है कि आप अपने आपको important से दूसरी चीज दूसरों को appreciate करें, say thank you, ठीक है, जब आप किसी एक छोटी सी चीज पर कोई activity पर किसी दूसरी को thank you करते हैं, appreciate करते हैं, तो ये gratitude बहुत आपकी life में positivity लेकर आता है, ये एक energy booster है जो आपकी जिंदगी से negativity को दूर करके positivity को लेकर आता है, और ये booster किस तरहां आ सकता है, सबसे पहले आप अपनी जात को जानते हैं, पहचानते हैं, और Allah ताला की जात का शुकर अदा करते हैं, क्यूंकि हम लोग अपनी, जब मुश्किलात आती हैं, तब Allah ताला को याद करते हैं, लेकिन जब हम लोग अपनी हलात में भी उनको अजमाई समझ कर, अला ताला की जात का शुकर अदा करें, तो आप अपनी लाइफ को बहत बहतर तरीके से गुजार सकते हैं, इसके इलावा, आप बैट कर, अपने आपको थोड़ा टाइम देकर, थोड़ा मेडिटेट करके, दौा करके, नमास प सके, एक बहुत अच्छी कोड किसी ने कही थी, कि आप अपने पास्ट को रिवाइफ करें, देखें, उसको देखकर अपने आज को बहतर बनाएं, और अपनी फ्यूचर की वियन को क्लेर करें, कि अपने पास्ट को देखते हुए, अपने आज को अच्छा करें, अपने कुछ सीखा होगा आप लोग भी हमारे साथ कुमेंट सेक्शन में शेयर करें कि आप लोग किस तरह ग्रैटिट्यूट को अपनी लाइफ में इंप्लिमेंट करते हैं किस तरह शुकर गुजारी का जो तरीका कार है आपकी लाइफ में वो किस तरह है ताकि आप लोगों के कुम झाल झाल